जय हिंद इस वीडियो में लोग पीमसी फिनो क्रॉप लिमिंटेड कंपनी बारें बात करेंगे पांच दिनों तक लगता रपर सेक्टी चलने के बाद फाइनली इसमें आज लवर सेक्ट लग गया है और अब इस कंपनी का सेयर प्राइस डाउन ट्रेंड में है यह बताइए इस उपर कब जाएगा जी तो इस वीडियो में लोग बिल्कुल यही जानने का प्रयास करेंगे कि लवर सेक्ट कितना लंबा चलेगा तथा इस कंपनी का सेयर प्राइस और कितना डाउन जाएगा एनालिसिस त्रो में आप को बताऊंगा कि कंपनी का फ्यूचर क्या है इसका मार्केट्स की डिलिवरी तो इनवेस्टमेंट का काम करती है काम समझ गया आए फंडामेंटल लेखते है इसका मार्केट का पुछ ज्यादा नहीं अर्थाथ एक पेनी इस टोक है सेयर प्राइस और आज की दिन का सेयर प्राइस है और अभी यह डाउन ट्रिन है अर् आखिर इतना डाउन की हुआ और दूसरा और कितना डाउन हो सकता है तो इसी का जवाब इस वीडियों नो ठूड़ने का कोशिस करेंगे फिलाल यह समझे कि एक समय कंपनी का शेयर प्रैस 68 पैसे का हुआ करता था बात नहीं क्योंकि यह अपरेटर से लोग होते हैं जो किसी भी कंपनी के सेयर प्रैस को उठाते हैं यह समझे कि इसमें नुकसान किसको हो रहा है जो लोग 10 रुपे का सब्सक्राइब किया होंगे या उससे उपर बाइक किया होगे 68 पैसा से लेकर 5 रुपे तक जिन लोगों इस कंपनी को बाइक किया होगा इस कंपनी के सेयर को उनको फिलाल कोई लॉस नहीं हो रहागा और उनको लॉस होगा भी नहीं क्यूंकि इसका सपोर्ट लेवल है च्छो रुपे के आसपास अर्थाथ डाउन ट्रेंड में यह आएगा च्छो रुपे का सपास उसके बाद ब्रेक होगा अपर सर्केट लगेगा या अपर सर्केट नहीं भी लगेगा फिर भी सपोर्ट लेवल तक आने के बाद इस सेयर प्राइस उठना सुरू हो जाएगा आप समझे कि आखिर इस कंपनी का जो सेयर प्राइस में कुछ दिनों से डाउन फॉल जा रही है तो इतना इसको जाना सेयर प्राइस सभाविक है और दूसरा कारण है कि मार्केट अपना हुजार आपको पता है बहुत दिनों से आप देखेंगे सेयर वाजार में स्टेबिलिटी नहीं बन पा रही है सेंक्सेंस और निफ्टी उच्छार लगा रहे हैं लेकिन वहां इस ती नहीं सिर्फ क्वार्टर टू और क्वार्टर वन की बात करें इसको पिछले क्वार्टर हम देखें कंपनी का प्रोफिट अप्टर टेक्स होते हैं सुद मुनाफ़ा करते हैं 46 लाग से बढ़कर एक करोन 16 लाग के आसपास हो गया सिर्फ तीन वहां में और पर से देखेंगे तो लोग अपना प्रोफिट बुक कर रहे हैं हलाकि इससे घावडाना नहीं क्योंकि कंपनी के फंडामेंटल ठीक है और फ्यूचर भी ठीक है इसलिए अगर आपको इसमें नुक्सान हो रहा है तो आप क्या कर सकते हैं अर्था थोड़ा-थोड़ा करके बाई कर सकते हैं जैस तक मुझे इस कंपनी पर भरोसा है और 89% लोग बाई करने के लिए तो कुछ ना कुछ सोच कह रहे होंगे इसलिए अभी शेयर प्राइस डाउन जा रहा है अगर आप एवरेजिंग करना चाहते हैं जो नए लोग इंट्री लेना चाहते हैं वो भी इंट्री ले सकते हैं द हमें ऑपरेटर के साथ साथ ऊपर चलना है लेगिन वो नीचे हैं उससे पहले हम लोग को प्रोफिट लेकर निकल जाना है इसलिए 6% लोग और 5% लोग इसको सेल करने के लिए कह रहे हैं हाला कि इसको निगलेट करके चलने की जूरुवत है इसको इस पर ज्यादा ध्यान सेलिए जूरुत नहीं है इस इस पर निडिये इस कमपनी का टार्गेट 12 रूपय आपको पता है इसका रूपय का प्रोफिट हो जाएगा तो वह कहां पर के कंपनी में चुकि अपर एक को होग है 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 ही इसमें कोई सक नहीं है लेकिन operator से हमें डरना नहीं है हमेने के साथ-साथ चलना है आप देखेंगे company को उपर करजा बिल्कूल नहीं है रिजर्व की बात करें तो बाइस पुन चार चार करोन का इस company के पास रिजर्व है इसलिए fundamental की कोई चिंता नहीं है और finance sector की कमपनी तो future क के भी कोई चिंता नहीं है future काफी positive है भविस में अच्छे return दे सकता है तो उम्मीद करते हूं मैं जो बताना चारा था को समझ में आया होगा मन में कोई सवाल है तो मुसे पूछे बाकी मिलते है नेक्ट विडियो में तो तक लिए धन्यबाद सुक्रिया